इस दिन्या में हमने हमेशा चाहा है कि सब हमें सम्मान दे, सब हमारी इज़त करे मगर क्या ये चाहना सही है जब हम स्वैम ही दूसरों को वो ना दे पाए? क्यूं हमें लगता है कि हम सम्मानित नहीं है? क्यूं हमें लगता है कि हमें इज़त नहीं दी जा रही? हमारा जीवन ही स्वेम में सम्मान है इस जीवन का ही जब हम सम्मान नहीं कर पाएंगे तो हम दूसरों से इसकी क्या पेक्षा करें कि वो हमें एक नए तरीके से इज़त दे हम सब में कोई फर्क नहीं है ये बात हमें बहुतों ने बताई है पर क्या हम इसे मानते हैं? हर पल, हर क्षण हम एक दूसरे से भेदभाव जरूर करते हैं हर पल हम खुद को दूसरों से बहतर बनाने में लगे रहते हैं बहतर होने में कोई खराबी नहीं है मगर किसी को नीचा दिखा के फुद को आगे बढ़ाने में जरूर खराबी है क्योंकि वो एक गलत जगाह से पेश आ रहा है वो एक गलत जगाह से उपज रहा है हर किसी के अंदर वो खुबसूरत दिव्वे शक्ति प्रवाहित होती है इस बात को हमें मानना जरूरी है जब हम पैदा हुए थे हम सब संपून पैदा हुए थे इस जीवन में बड़े होते होते हमें हमारे परीजनों ने, हमारे गुरूं ने हमें बताया कि हमें अलग होना है, दूसरों से बहतर होना है ये करेंगे तो हम नीचे रह जाएंगे, ये करेंगे तो हम उपर हो जाएंगे, मगर हकीकत में हम सब एक समान है, सब उस एक दिव्य आत्मा के छोटे-छोटे अंश है, सब में वही खून रवाहित होता है, सब में वही खुआब है, खुपसूर्ती के, बड़े होने के, पर ह हम हमेशा उसके पूरे होने के लिए दूसरों से अपेक्षा करते हैं, दूसरों को मजबूर करते हैं, कोई हमें इज़द ना दे, तो हम उसके प्रती आगहात करते हैं, उसको बुरा कहते हैं या उसके साथ बुरा करते हैं, पर अगर हम ये मान लें, कि हम में वो परमशक्ती, सदैव ही थी, हम पैदा ही सम्पूर्ण हुए हैं, तो क्या हम में ये हीन भावना रहेगी? सिर्फ इस हीन भावना के चलते हम दूसरों को ही बुरा महसूस करवाते हैं और खुद भी हमेशा उस हीन भावना से ग्रसित ही रह जाते हैं. अंत तक पता नहीं किस इज़त को पाने के खोज करते हैं, जो हिसाब से हमें परमात्मा ने शिरू में ही दे दी थी. तो चलिए, एक बार ध्यान में जाके, दोबारा उस परमात्मा से जुड़ते हैं, जिसने हमें सम्पूर्ण पैदा किया था. एक आराम दायक स्थिती में बैठ चाएं, कमर को सीधी रखें, कंधे अगर उपर चड़ रहे हैं, तो उन्हें नीचे की तरफ आने दें, आखें बंद कर लें, एक लंबी गहरी सास भरें, और इसे रोक लें. अब इस सास को हम मुझ से छोड़ते हुए, अपने कंधों को, गर्दन को, छाती को धीला छोड़ते जाएंगे. एक और लंबी गहरी सास भरेंगे, और इस बार इस सास को अपने पैरों तक, हाथों तक महसूस करें, और मुझ से सास छोड़ते हुए, देखिए कि आपके पैर और हाथ, जमीन की तरफ बहते जा रहे हैं, गिरते जा रहे हैं. पूरी तरहा से स्थिर हो जाएं, मासपेशियों को बिल्कुल ना हिलने दे, एक ही स्थिती में बैठे रहें अगले कुछ पलों के लिए. एक और लंबी गहरी सास शरीर में भरें और इसे पूरे पेट तक भर लें, और फिर रोक लें. और अब सास को धीरे धीरे मूँ से छोड़ते हुए, देखें कि शरीर से सारा तनाओं बाहर जाता जा रहा है, बाहर जाता जा रहा है, बाहर जाता जा रहा है. इस पल तक क्या क्या हुआ, अगर अभी भी वो आपको तकलीफ दे रहा है, तो उस पूरी भावना को, एक फिल्म की तरह अपनी आखों के सामने, अपनी भावों के ठीक बीच आग्या चक्र के सामने ले आएं. और अपनी हर सामस को देखें, कि इन भावों के बीच से वो सामस बाहर जाकर, इस द्रिश्य को आपके शरीर से और दूर करे जा रही है, दूर करे जा रही है, हर सामस को छोड़ते हुए वो आपके शरीर से और दूर जाती जा रही है, और शरीर में एक नया हलका बनाता ज जा रहा है, एक नई शान्ती आती जा रही है, अपने शरीर के आसपास पूरी तरफ दिखिये कि एक सफेद प्रकाश आपको अपने अंदर समेटे हुए है, यह आपकी उर्जा है, और यह उर्जा चक्र आपको सुदैव सबसे बचाती है, और यह उर्जा ही है जिसको महसूस करके कई लोग कहते हैं कि उनको आपके साथ अच्छा महसूस होता है, या बुरा महसूस होता है, इस उर्जा चक्र को अपने अंतर मन की आखों से देखने की कोशिश कीजिए, क्या इसमें किसी तरह के छेद है या कोई भारी उड़ जा है या कोई कालिक है तो ध्यान हमेशा सांस पे ले जाएं और इस सांस को छोड़ते हुए देखें कि एक कालिक दूर जाती जा रही है यदि ये कालिक अभी भी भी नहीं आसानी से जारी तो आपको और गहरी सांस लेनी होगी लेकिन ये आपको जरूर छोड़ेगी बाहर ये आपको इस से जरूर मुक्त करेगी सांस लेते जाएए और देखिए हर सांस छोड़ते हुए आपकी ये उड़ जा बिलकुल सफेद प्रकाश से प्रकाशत हुए साफ होती जा रही है बढ़ती जा रही है और धीरे धीरे आप जिस कमरे में बेठे हैं उस पूरे कमरे में ये सफेद प्रकाश भर गया है आपके इस उर्जा चक्र के अंदर अब जो भी आएगा आप उससे आसानी से समझ पाएंगे आप उनसे आसानी से बात कर पाएंगे अपने विचार एक शांत स्थिती में प्रकट कर पाएंगे और उनके विचारों को भी सहजता से समझ पाएंगे फिर देखिए कि क्या फर्क है उनके अंदर और आपके अंदर जिस तरह आपकी आखे हैं उसी तरह से उनकी भी है जिस तरह आप भी एक बच्चपन से गुजरे हैं उसी तरह वो भी एक बच्चपन से गुजरे हैं जिस तरह के आभाव आप में है, हीन भावना हमारे अंदर है, डर है, हमेशा एक प्यार की, एक प्रेम की, एक संपूंता की खोज आप में है, उसी तरह से इन में भी है तो क्या फर्क है इन में और आप में, कुछ पल खिले से जानते हुए, समझें, और फिर अपनी इस सफेद प्रकाश को इनके साथ बाटें ये मानते हुए कि मैं मानता हूँ, कि हम सब उस परमात्मा का ही एक अंश है हम अपनी परिस्थितियों में खोकर अपने अस्तित्व को खो चुके हैं, पर आज इस पल में, हम एक दूसरे का साथ देकर, एक दूसरे को वापस उस परमात्मा से जोड सकते हैं इस भावना को जब आप अपने अंदर बेठा लेंगे स्वेम ही सब आपके अपने बन जाएंगे सब के साथ इसी तरह से पेश आएं जैसे आप चाहते हैं कि दूसरे आपके साथ पेश आएं आपको आपकी गलतियों के लिए भी माने आपके खामियों के बाद भी प्यार करें वही प्रेम अब दूसरों को वापस देने का वक्त आ गया है सास पे ध्यान लेते हुए एक और बार अपने अंदर वो स्थिरता महसूस करें वो शक्ती महसूस करें कि आपके अंदर पर्मात्मा की वो शक्ती है कि अब आप दूसरों को प्रेम, सद्भावना दे सकते हैं और ये यकीनन एक शक्ती है धीरे धीरे इस शक्ती को अपने साथ अपने बहुत एक जीवन में आज से वापस लाते हुए हम अब ध्यान से बाहर आएंगे अपनी दोनों हो थेलियों को आपस में रगड़ें और इस उर्जा को महसूस करें किस तरह से प्रकट हो रही है अब इससे अपने आखों पे रखते हुए चेहरे पर एक मन सी मुस्कान ले आएं इस तरह से कि ये कमरा पूरी तरह से आपकी सकारात्म कूर्जा से भर जाए और थीर इसे आखे खोले एक नए विश्वास के साथ एक नई सद्भावना के साथ नमस्कार